नमस्कार स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आप सबका एक बार फिर से स्वागत है BYJU'S Exam Prep IAS Hindi के इस यूट्यूब चैनल पर। आज है 23 अप्रैल 2023। आज हम लोग देखेंगे कि हमारे Daily Quiz में कौन-कौन से प्रश्न महत्वपूर्ण हैं। सबसे इंपॉर्टेंट सूचना, टारगेट प्रीलिम्स 2023 के लिए केवल एक दिन शेष बचा है। कल यानी कि 24 अप्रैल से प्रातःकाल 10 बजे से 12 बजे तक इसी यूट्यूब चैनल पर आपके लिए Current Affairs का MCQ बेस्ड रिवीजन स्टार्ट हो रहा है। ये पूरा शेड्यूल है, कई बार आपको इसके बारे में बताया जा चुका है। अभी BYJU'S Exam Prep IAS Hindi के चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल पर जरूर प्रेस कर दीजिएगा जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। कल आपकी पर्यावरण और पारिस्थितिकी की क्लास है। पिछले एक साल के जितने महत्वपूर्ण Current Affairs होंगे वो MCQ के माध्यम से आपको बताए जाएंगे, तो इस क्लास को देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए अब सबसे पहला प्रश्न देखते हैं। प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सही हैं? वीडियो को पॉज करके इसको करने का प्रयास करिए। अब देखिए ये आर्टिकल आया है, उसमें बताया गया है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम्स है ना, उसके अंदर कुछ पोस्ट वैकेंट है और यहां पर जो ड्रग की सप्लाई है वो इतनी अच्छी मात्रा में नहीं हो पा रही है जितनी उसकी रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। अब इस वजह से जो हमारा प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना है ये चर्चा में आ जाती है। तो थोड़ा सा इस परियोजना के बारे में मैं आपको बता देता हूं। आपको याद होगा 2008 के अंतर्गत यहां पर जन औषधि अभियान स्टार्ट किया गया था, ठीक है। इसी अभियान को 2015-16 में नाम दे दिया गया प्रधानमंत्री जन औषधि परियोजना के नाम से। इसमें बेसिकली करा क्या जा रहा था, जो भी दवा की कीमत होती है ना, उसको जो टॉप 3 महंगी दवाइयां होती हैं उन महंगी दवाइयों को जोड़ दो और उनका एक एवरेज निकाल लो। एवरेज से 50% कम दामों पर इन दवाइयों को बेचा जाना था ताकि हर व्यक्ति तक इनकी पहुंच जो है वो हो सके। इस पूरी योजना को जो कार्यान्वयन एजेंसी है वो है आपकी bureau of pharma PSU of India. इसको भी आपको याद रखना है। बेसिकली ये उर्वरक मंत्रालय के अंतर्गत आती है, इस फैक्ट को भी आप याद रखेंगे। अब देखिए पहला कथन है, इसकी शुरुआत स्वास्थ्य मंत्रालय के फार्मास्यूटिकल्स विभाग के द्वारा की गई है, गलत स्टेटमेंट है। यह योजना के तहत सस्ती कीमतों पर जेनरिक दवाएं उपलब्ध कराने के लिए जन औषधि केंद्रों के रूप में समर्पित आउटलेट खोले गए हैं, एकदम सही कथन है। एक दवा की कीमत का निर्धारण उक्त दवा की शीर्ष 3 ब्रांडों की औसत कीमत के अधिकतम 25% के सिद्धांत पर किया जाता है, गलत है। तो यहां पर बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा बी। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सही हैं? भारतीय बैलिस्टिक मिसाइल रक्षा कार्यक्रम एक पहल है जिसकी शुरुआत कारगिल युद्ध के बाद की गई। एक्सो वायुमंडल इंटरसेप्शन का मतलब है भारतीय परीक्षण एजेंसियों द्वारा दागी गई मिसाइल पृथ्वी के वायुमंडल के भीतर आने वाली दुश्मन बैलिस्टिक मिसाइल को नष्ट कर देगी। इसको लगाने का प्रयास करिए। अब देखिए ये न्यूज चर्चा में आई है इसलिए क्योंकि डीआरडीओ के द्वारा एक टेस्ट करा गया है और वो टेस्ट है बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस इंटरसेप्टर का, ठीक है। बेसिकली ये एंडो एटमॉस्फेरिक टेस्ट है। अब देखो थोड़ा सा मैं आपको बताता हूं, जो यहां पर बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस प्रोग्राम है ना, ये बेसिकली बनाया क्यों गया था? ये बनाया इसलिए गया था कि बैलिस्टिक मिसाइल्स जो होती हैं, अब आप कहेंगे ये क्या होता है, देखो दो टाइप की मिसाइल्स बहुत चर्चा में रहती हैं, एक बैलिस्टिक और एक क्रूज। इस डायग्राम को ध्यान से देखो तो जो ब्लू वाला आप देख रहे हो ना, ये बेसिकली बैलिस्टिक मिसाइल का मार्ग होता है। ये आप देखोगे मार्ग तो ये एक आपको अंडाकार पथ पे मिलेगा, ठीक है। जब क्रूज मिसाइल को आप देखोगे तो क्रूज मिसाइल पृथ्वी के एकदम समानांतर मूव करता है। जो ये बैलिस्टिक मिसाइल है ये हमारे वायुमंडल के अंदर भी और वायुमंडल के बाहर जाकर और वापस से पुनः वायुमंडल के अंदर आकर प्रवेश करता है। एक बार इसको लॉन्च कर दिया जाता है ना, फिर इस पे कोई कंट्रोल नहीं रहता। जबकि क्रूज, इसका नाम ही क्रूज है, इसको कंट्रोल किया जा सकता है। अब देखिए, अगर भारत के जो बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस प्रोग्राम की आप बात करोगे तो इसमें बेसिकली दो इंटरसेप्टर मिसाइल्स को यूज करते हैं। इंटरसेप्टर का मतलब होता है जो दुश्मन की बैलिस्टिक मिसाइल आएगी ना तो उसको हवा में ही ब्लास्ट करेगी, इंटरसेप्ट करके उसको खत्म करने का प्रयास करेगी। तो जो सबसे पहला है वो है जो हमारा पृथ्वी डिफेंस व्हीकल के नाम से जाना जाता है, ठीक है। ये बेसिकली काम करता है एक्सो एटमॉस्फेयर में, यानी कि एक्सो को बोलते हैं बाहरी एटमॉस्फेयर पे। ये होता है सतह से लेकर 50 से 150 किलोमीटर की ऊंचाई पर। और दूसरा इंटरसेप्टर है जिसको बोलते हैं एएडी, यानी कि एडवांस एयर डिफेंस। ये काम करता है एंडो में, एंडो एटमॉस्फेयर, इसका मतलब है कि वायुमंडल के भीतर, यानी कि सतह से केवल 20 से 40 किलोमीटर में। तो जैसा पहला स्टेटमेंट है, शुरुआत कारगिल युद्ध के बाद की गई थी, एकदम सही है। यहां पर एक्सो एटमॉस्फेरिक इंटरसेप्शन का मतलब है भीतर आने वाली, ये गलत हो जाएगा, भीतर वाले को एंडो बोलते हैं, एक्सो का मतलब होता है वायुमंडल के बाहर। तो यहां पर हमारा केवल पहला कथन सही है, तो बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा ए। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और सही कथन की पहचान करनी है। ताम्रलिप्त अरब सागर के तट पर अवस्थित एक बंदरगाह शहर था। गुप्त वंश के दौरान ताम्रलिप्त मुख्य विक्रय केंद्र था जो सीलोन, जावा और चीन के साथ व्यापार करने के लिए प्रस्थान बिंदु के रूप में कार्य करता था। यहाँ जिसको सीलोन बोल रहे हैं ये बेसिकली श्रीलंका को डिनोट करेगा, इस चीज को भी ध्यान रखिएगा। चीनी तीर्थयात्री फाहियान ने पांचवी शताब्दी में इस शहर की यात्रा करी थी और जुआन जैंग ने सातवीं शताब्दी में यहाँ की यात्रा करी थी। इसको करने का प्रयास करिए। अब देखिए यहाँ पर वेस्ट बंगाल में जो रूपनारायण रिवर है, इसी नदी के पश्चिमी किनारे पर ताम्रलिप्त बोला जाता है। अभी वर्तमान में इसको तामलुक के नाम से जानते हैं। ताम्रलिप्त जो था वो हमारे प्राचीन भारत में एक पोर्ट कहा जाता था, पोर्ट टाउन भी इसको कहते थे। तो बेसिकली यहाँ पर जो आप देख पा रहे हो, यहाँ पर छोट लिखा हुआ है, हो सकता है मेरा उच्चारण गलत हो, बट आप एक बार सही पता कर लीजिएगा। तो ये जो बोट की टेक्निक होती है ना, इसको प्रिजर्व करने की बात यहाँ पर करी जा रही है। इस वजह से जो ताम्रलिप्त है ये चर्चा में आया। वापस अपने प्रश्न पे लौटते हैं। तो ये देखिए लिखा हुआ है अरब सागर, ये गलत हो जाएगा, बंगाल की खाड़ी है क्योंकि पश्चिम बंगाल की बात हो रही है। दूसरा स्टेटमेंट एकदम सही हो जाएगा क्योंकि ये मुख्य विक्रय क्रेन था, श्रीलंका, जावा और चीन के साथ व्यापार के लिए प्रस्थान बिंदु के रूप में कार्य करता था। फाहियान ने पांचवी शताब्दी में शहर की यात्रा करी थी, ये भी सही हो जाएगा। और जुआन जांग ने सातवीं शताब्दी में यहाँ की यात्रा करी थी। तो बेसिकली सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट सही है, तो बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा बी। अगला प्रश्न देखते हैं, एनोरेक्सिया नर्वोसा निम्नलिखित में से क्या है? ये आपके सामने ऑप्शंस हैं, इसको करिए। अब ये इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल आया था कि 29 वर्ष की एक महिला है, तो अब उसने 8 साल के बाद प्रॉपर अपना जो खान पान है उसको स्टार्ट किया है। इसमें होता क्या है, देखिए क्या होता है ना, ये एक तरीके की आप समझ लो कि मानसिक स्थिति होती है।
इसमें कोई भी ह्यूमन बीइंग ना वो सोचता है कि उसका जो वजन है वो बहुत ज्यादा बढ़ गया है और उसको क्या करना चाहता है, वो कम करना चाहता है। तो इसकी वजह से वो क्या करेगा, अपना खान पान कम कर देता है, डाइटिंग स्टार्ट कर देगा, अपनी जो एक्सरसाइज है उसको करने की जो कैपेबिलिटी है उसको बढ़ा देगा और ज्यादा एक्सरसाइज करने लग जाएगा। उसे लगता है कि वो मोटा हो रहा है तो मोटापे का डर उसको सजा, सताता रहता है, तो वो अपने डाइट है ना प्रॉपर जो वो करता था उसको वो कम कर देता है। उससे पूछा जाता है आपने अपना खाना खा लिया, तो वो कभी-कभी झूठ बोल देता है कि हाँ हम खाना खा चुके हैं, अब हमें भूख नहीं, जबकि उसने खाना नहीं खाया होता है। उसको यही डर होता है कि लोग उसको मोटा कहेंगे, मन में उसके ना ये डाउट चलता रहता है। कई बार आप देखोगे कि जो लोग मॉडलिंग या एक्टिंग वगैरह में अपना करियर आजमाते हैं ना, वो बेसिकली ये सब चीजें बहुत ज्यादा मात्रा में करते हैं, तो इसी को एनोरेक्सिया नर्वोसा के नाम से जानते हैं। अब देखिए, अब आपने ये प्रश्न लगा लिया होगा तो इसमें आप देखोगे तो इसका बेस्ट स्टेटमेंट हो जाएगा सी, यह एक खाने का विकार है जिसके कारण लोगों का वजन कम होता है। 2008 के प्रारंभिक परीक्षा में एक प्रश्न आया था, स्ट्रेंजर गैस इसमें से किसको कहा जाता है, बहुत बेसिक प्रश्न है। अब देखिए रसायन विज्ञान जो आपका है वो बेसिक साइंस में कवर होता है, तो ये जो बेसिक चीजें आपको पता होनी चाहिए। तो इसका बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा जिनॉन। अब जिनॉन जो है वो एक ग्रीक शब्द है, तो इसका मतलब ही होता है स्ट्रेंजर, इस वजह से इस गैस को स्ट्रेंजर गैस के नाम से जानते हैं। अब आज के तथ्य में थोड़ा सा हम लोग कानून व्यवस्था के बारे में बात करेंगे। बेसिकली इस आर्टिकल में ना कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो हमें जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। मैं आपको एक एक करके बताता हूं। यहां पर दो चीजों में हमें बहुत ज्यादा फोकस करना है, एक है लॉ एंड ऑर्डर और एक है public order. Law and order की जब बात करते हैं तो इसको हिंदी में बोलते हैं कानून व्यवस्था, जब पब्लिक ऑर्डर की बात करते हैं तो इसको बोलते हैं सार्वजनिक व्यवस्था। तो थोड़ा सा हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन में जाते हैं तो पहली चीज तो आपको यहां पर यह ध्यान में रखनी होगी कि जो भी क्रिमिनल लॉ होते हैं या क्रिमिनल प्रोसीजर होते हैं तो इनको सातवीं शेड्यूल में रखा जाता है कॉन्करेंट लिस्ट में, यानी कि समवर्ती सूची में। इसमें राज्य और केंद्र दोनों ही कानून बना सकते हैं किसी भी आपराधिक कृत्य के लिए। बट जो पब्लिक ऑर्डर होता है ना या लॉ एंड ऑर्डर होता है, बड़े ध्यान से सुनिएगा इस चीज को, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये। पब्लिक ऑर्डर की बात करें या लॉ एंड ऑर्डर की बात करें, यानी कि कानून व्यवस्था या सार्वजनिक व्यवस्था, ये दोनों ही लिस्ट टू में आती है, यानी कि राज्य सूची में। राज्य को अधिकार होता है इस पे नियम कानून बनाने का। पहला पॉइंट तो इस आर्टिकल में ये इंपॉर्टेंट है। अब जरा अंतर जानते हैं, दोनों में अंतर क्या होता है। तो देखो, जब भी हम लोग लॉ एंड ऑर्डर की बात करते हैं ना, इसको एक डायग्राम से समझाता हूं। इस वेन डायग्राम को ध्यान से देखना। तो जो सबसे बड़ा आप सर्कल देख रहे हो ना, ये होता है हमारा कानून व्यवस्था, यानी कि लॉ एंड ऑर्डर। जो बीच वाला सर्किल आप देख रहे हो, इसी को हम लोग बोलते हैं सार्वजनिक व्यवस्था, यानी कि पब्लिक ऑर्डर। और जो सेंटर में जो आप सर्किल देख रहे हैं, इसको बोलते हैं स्टेट सिक्योरिटी, यानी कि राज्य सुरक्षा। अब देखिए, कभी भी ऐसा कोई विवाद होता है किसी राज्य के अंदर जो बहुत छोटे स्तर पे होता है, ठीक है, तो उसको हम लोग बोल देते हैं कि ये कानून व्यवस्था बिगाड़ने का प्रयास किया जा रहा है। अब कुछ ऐसे विवाद होते हैं जिससे आम पब्लिक के जो मौलिक अधिकार हैं, जब उनका हनन होना स्टार्ट होता है तो हम लोग बोलते हैं यहां पर कि जो पब्लिक ऑर्डर है वो अब वायलेट हो रहा है। इसके भी और अगर डीप में आप जाओगे, मान लीजिए राज्य के ऊपर कोई अटैक हो जाता है, जैसे फॉर एग्जांपल की पार्लियामेंट अटैक है या इस टाइप के कुछ अटैक होते हैं जिसमें राज्य की सुरक्षा खतरे में आ जाती है, तो उसको हम लोग स्टेट सिक्योरिटी के नाम से जानते हैं। तो तीनों में डिफरेंस समझ में आना चाहिए आपको। जब कुछ ग्रुप ऑफ पीपल हिंसा करने का प्रयास करते हैं तो उसको बोलते हैं ये कानून व्यवस्था बिगाड़ने का प्रयास कर रहे हैं। अब वो घटना अगर मान लीजिए राज्य के और कोई आम नागरिक हैं, उनके मौलिक अधिकारों का हनन करने का प्रयास करती है, तो उसे फिर पब्लिक ऑर्डर के नाम से जाना जाता है। अब अगर स्पेशली पब्लिक ऑर्डर की बात करोगे ना, तो जैसे मान लीजिए हमारे संविधान में जो आर्टिकल 25 है, ठीक है, फ्रीडम ऑफ रिलीजन की बात करता है, तो वो सार्वजनिक व्यवस्था की बात करता है, या फिर बात करेगा नैतिकता की, मोरालिटी की, या फिर स्वास्थ्य की। तो ये तीन आधार पर राज्य जो है वो फ्रीडम ऑफ रिलीजन पर अंकुश लगा सकता है। इसी के साथ साथ अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की जब बात करते हैं तो उसमें भी पब्लिक ऑर्डर आता है। ऐसा कोई भी स्पीच नहीं देनी चाहिए जिससे समाज के जो आम नागरिक हैं उनकी लाइफ पर या उनके मौलिक अधिकारों पर कोई प्रभाव पड़े, तो उनके आधार पर भी जो राज्य है वो रिस्ट्रिक्शन लगा सकता है। अगर सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो एक केस था राम मनोहर लोहिया बनाम बिहार राज्य 1965 का। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने पब्लिक ऑर्डर के बारे में बोला हुआ है कि जब किसी समुदाय को या जनता के व्यापक जो अधिकार होते हैं उन पर प्रभावित होने का खतरा होता है, तब उस चीज को हम लोग पब्लिक ऑर्डर के नाम से जानते हैं। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। इसके अलावा अगर भारत में कानून व्यवस्था की बात करते हैं तो ये कुछ बेसिक प्रिंसिपल्स हैं, इनको जरूर ध्यान में रखिएगा कि जो भी व्यक्ति होता है जब तक उसको अदालत दोषी नहीं करार देती है तब तक प्रत्येक व्यक्ति को यहां पर निर्दोष समझा जाता है। इसी में अगला है कि जो कानून है या विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अलावा किसी भी व्यक्ति को उसके जीवन या व्यक्तिगत स्वतंत्रता से वंचित नहीं करा सकता, आर्टिकल 21 में लिखा हुआ है। जो भी आरोपी होता है उसको खुले न्यायालय में पेश किया जाना चाहिए। जो भी अभियुक्त है उसको अपना बचाव करने के लिए जो होता है ना फ्री लीगल एड की जो बात करी जाती है उसकी बात करता है। निष्पक्ष रूप से जो सामग्री है उसका खुलासा करना चाहिए। केवल न्यायाधीश के पास यह अधिकार होना चाहिए कि अभियुक्त जो है वो अपराधी है कि नहीं। तो ये कहीं ना कहीं बेसिक प्रिंसिपल्स हैं जो हमारी न्यायपालिका द्वारा फॉलो करे जाते हैं। चलिए अब चूंकि कानून की बात चली है तो एक आपसे प्रश्न पॉलिटी के अंतर्गत पूछता हूं, निवारक निरोध क्या है और ये किस आर्टिकल में बताया गया है। दूसरा प्रश्न अंतर्राष्ट्रीय संबंधों से पूछता हूं, हाल ही में चर्चा में रहा विंडसोर एग्रीमेंट, ये क्या था, कमेंट करके बताइएगा। तो आज के सेशन में बस इतना ही रखते हैं। मैं आशा करता हूं आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा। कमेंट करके जरूर बताइएगा आज का सेशन आपको कैसा लगा। दोनों प्रश्नों के उत्तर भी कमेंट करिएगा। आपसे मुलाकात होगी Daily Quiz के अगले सेशन में कुछ नए प्रश्नों के साथ। तब तक आप अपनी पढ़ाई करेंगे, स्वस्थ रहेंगे और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट अपने माता-पिता का बहुत सारा ध्यान रखेंगे। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।